जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय माता रानी की, जय मां दुर्गा नवरात्रि महोत्सव की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से हम आप सभी भक्तों का हार्दिक अभिनंदन करते हैं। आप सभी जानते हैं कि नवरात्रे आजकल चल रहे हैं। 15 अक्टूबर से लेकर 23 अक्टूबर तक नवरात्रों का महोत्सव चलेगा। पूरे नौ नवरात्रे हैं और कुछ लोग दुर्गा अष्टमी के दिन कन्याओं का पूजन करते हैं, अर्थात कंजकों का पूजन करते हैं, और कुछ लोग श्री दुर्गा नवमी के दिन कन्याओं का पूजन करते हैं, अर्थात कंजकों का पूजन करते हैं। तो आज की इस विशेष वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि जिन महिलाओं के पीरियड का समय चल रहा है वो कन्याओं का पूजन कैसे कर सकती हैं, कंजकों का पूजन कैसे कर सकती हैं। आप सभी जानते हैं कि माँ दुर्गा के नवरात्रों में महिलाएं और पुरुष माँ दुर्गा को प्रसन्न करने के लिए नवरात्रों का व्रत रखते हैं। तो इस वर्ष माँ दुर्गा के नवरात्रे 15 अक्टूबर से आरंभ हो चुके हैं और 23 अक्टूबर तक नवरात्रों का पर्व चलेगा। श्री दुर्गा अष्टमी 22 अक्टूबर दिन रविवार को है और श्री दुर्गा नवमी 23 अक्टूबर दिन सोमवार को है। तो कुछ लोग श्री दुर्गा अष्टमी अर्थात 22 अक्टूबर दिन रविवार को कन्याओं का पूजन करेंगे, कंजकों का पूजन करेंगे, और कुछ लोग श्री दुर्गा नवमी के दिन अर्थात 23 अक्टूबर दिन सोमवार को कन्याओं का पूजन करेंगे, कंजकों का पूजन करेंगे। तो ये पूजन करने से माता रानी की असीम कृपा मिलती है। लेकिन यहाँ पर प्रश्न आता है कि जिन महिलाओं का पीरियड का समय चल रहा है, पीरियड में जो महिलाएं हैं वो किस तरह से कंजकों का पूजन कर सकती हैं, किस तरह से वो कन्या पूजन कर सकती हैं, इसी के बारे में इस वीडियो में हम आपको सब कुछ बता रहे हैं। एक एक बात को आप ध्यान से सुने तभी आपको सारी जानकारी मिल सकेगी। तो मासिक धर्म अर्थात पीरियड के समय महिलाएं कन्या पूजन कैसे कर सकती हैं वो हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। तो उसकी दो विधियां हैं, दोनों विधियां आप सुन लीजिए। तो पहली विधि के अनुसार तो मासिक धर्म में कोई भी महिला स्वयं कन्याओं का पूजन नहीं कर सकती, और दूसरी विधि में कोई भी महिला, चाहे वो मासिक धर्म का उसका पहला दिन हो, चाहे दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा दिन क्यों ना हो, वो महिला मासिक धर्म में कन्याओं का पूजन कर सकती है। तो दोनों विधि हम आपको यहाँ पर बता रहे हैं। तो पहली विधि के अनुसार तो आप जानते ही होंगे कि जिन महिलाओं के मासिक धर्म का पीरियड का समय चल रहा है वो स्वयं कन्याओं का पूजन नहीं करती। उनके घर में कोई भी सदस्य कन्याओं का पूजन करता है, कंजकों का पूजन करता है, सब कुछ विधि विधान से होता है। लेकिन महिला अपने मासिक धर्म के समय किसी चीज को हाथ से नहीं छूती, माता रानी की तस्वीर को नहीं छूती, माता रानी की ज्योत को नहीं जलाती, स्वयं कन्याओं का पूजन नहीं करती। परिवार में से कोई और महिला या पुरुष कन्याओं का पूजन करते हैं। तो ये तो पहली विधि हुई, इसके बारे में तो पहले ही आप सब जानते होंगे। तो जो दूसरी विधि है उस विधि के अनुसार कोई भी महिला मासिक धर्म अर्थात पीरियड के समय, चाहे वो पहला दिन हो, चाहे दूसरा, तीसरा, चौथा या पांचवा दिन हो, वो महिला स्वयं कन्याओं का पूजन कर सकती हैं। तो आप सभी जानते हैं कि माँ दुर्गा के नवरात्रे वर्ष में दो बार आते हैं और महिलाएं ही नवरात्रों का व्रत अधिक रखती हैं। पुरुष तो रखते हैं लेकिन महिलाएं ज़्यादा संख्या में नवरात्रों का व्रत रखती हैं। तो पूरी श्रद्धा भावना से महिलाएं व्रत रखती हैं, लेकिन मासिक धर्म एक ऐसी अवस्था है जो कि हर महीने महिला के जीवन में आती है। तो ऐसी अवस्था में कन्याओं का पूजन करने का मन तो होता है कि दुर्गा अष्टमी है या श्री दुर्गा नवमी है तो कन्याओं का पूजन करने का मन होता है, लेकिन मन में एक ही बात आती है कि इस अवस्था में कन्याओं का पूजन नहीं कर सकते। लेकिन श्रीमद् भगवद गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने अर्जुन से एक श्लोक में एक बड़ी सुंदर बात कही है, बड़ा सुंदर उपदेश दिया है। श्रीमद् भगवद गीता के अठारहवें अध्याय में वो श्लोक आता है जिसमें भगवान अर्जुन से कहते हैं कि हे अर्जुन, तू सब धर्मों के आश्रय को त्याग कर, अर्थात तू सब धर्मों के सहारे को त्याग कर केवल एक मेरी शरण में आ जा, मैं तुम्हें सब पापों से मुक्त कर दूंगा, तुम चिंता मत करो। हे अर्जुन, सबको छोड़कर केवल एक मेरी शरण में आ जाओ, सब धर्मों का पालन करो लेकिन सहारा किसी और का नहीं रखना, केवल मेरा सहारा रखना है। तो श्रीमद् भगवद गीता के इस श्लोक के भाव के अनुसार कोई भी महिला मासिक धर्म की अवस्था में स्वयं कन्याओं का पूजन कर सकती हैं। तो अब आप ऐसे समझ लीजिए कि मान लीजिए आपने श्री दुर्गा अष्टमी के दिन कन्याओं का पूजन करना है या श्री दुर्गा नवमी के दिन कन्याओं का पूजन करना है और आपके मासिक धर्म का समय चल रहा है, तो उस दिन आप सुबह नहा धोकर पवित्र हो जाएं, साफ सुथरे वस्त्र धारण कर लें और भगवान श्री कृष्ण जी से प्रणाम कीजिए, भगवान को माथा टेकिए, उनसे कहिए कि हे प्रभु, मेरी ऐसी अवस्था है लेकिन इस अवस्था में भी मैं कन्याओं का पूजन करना चाहती हूँ, मेरे मन की यही इच्छा है, मुझ पर कृपा कीजिए, मुझे आशीर्वाद दीजिए कि जिससे मैं कन्याओं का पूजन कर सकूं। इस तरह से भगवान श्री कृष्ण जी से प्रार्थना करके आप स्वयं कन्या पूजन कर सकती हैं, इसमें आपको कोई भी दोष नहीं लगेगा। श्रीमद् भगवद गीता के उस श्लोक के अनुसार आपको कन्या पूजन करने का पूरा अधिकार है। तो मासिक धर्म अर्थात पीरियड के समय कोई भी महिला कन्याओं का पूजन कर सकती हैं, स्वयं कन्याओं का पूजन कर सकती हैं, माता रानी की तस्वीर को या माता रानी की मूर्ति को स्पर्श कर सकती हैं, कन्याओं का पूजन कर सकती हैं, माता रानी के लिए ज्योत जला सकती हैं। आप सब कुछ पूरे निसंकोच भाव से कर सकती हैं।
आपको कोई भी दोष बिल्कुल भी नहीं लगेगा, क्योंकि भगवान ने स्वयं कहा है कि सब धर्मों के सहारे को छोड़कर जो मेरी शरण में आ जाता है उसे कोई दोष नहीं लगता। और यहाँ पर तो जो माँ दुर्गा के नवरात्रों के कंजकों का पूजन का समय है, कन्या पूजन का समय है, उस समय हर महिला की ये इच्छा होती है कि मुझे कन्या का पूजन करना है, मुझे भी माता रानी का आशीर्वाद लेना है, मुझे भी कन्याओं का आशीर्वाद लेना है। और श्रीमद् भगवद गीता तो संपूर्ण शास्त्रों का सार है। श्रीमद् भगवद गीता हमारे हिंदू धर्म में एकमात्र ऐसा ग्रंथ है कि जिसमें सब कुछ दिया गया है। तो गीता जी के उस श्लोक के अनुसार कोई भी महिला मासिक धर्म की अवस्था में कन्याओं का पूजन कर सकती हैं। आप बिना किसी संकोच के, बिना कुछ सोचे कन्याओं का पूजन अवश्य कीजिए, लेकिन कन्या पूजन करने से पहले भगवान श्री कृष्ण जी से प्रार्थना अवश्य कीजिए। आपको एक प्रतिशत भी दोष नहीं लगेगा, आपको माता रानी का पूरा आशीर्वाद मिलेगा, आपको कन्याओं का पूरा आशीर्वाद मिलेगा और सबसे बढ़कर आपको भगवान श्री कृष्ण जी की पूरी कृपा मिलेगी। तो मासिक धर्म में कन्याओं का पूजन कैसे किया जा सकता है, ये सारी बात हमने आपको बता दी है। फिर भी आपके मन में कई प्रश्न होंगे तो आप कभी भी फोन करके हमसे सारी जानकारी ले सकते हैं। हमारा मोबाइल नंबर आप सामने मोबाइल की स्क्रीन पर देख ही सकते हैं। तो आज की इस विशेष वीडियो को देखने के लिए आप सबका दिल से धन्यवाद। जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय माता रानी की, जय मां दुर्गा नवरात्रि महोत्सव की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।